इसमें एक बलफ लगा हुआ है और हुमिडिटी के लिए नीचे एक लोटा पानी का भरके रखा हुआ है एक आटो कट है टेंपरेचर का टेंपरेचर जितना हम सैट करते हैं उतना जाने पर बंद हो जाता है बलफ और कम ओने पर जल जाता है एक किस दिन बाद चीज में आपको ऐसे मॉडल के बारें बताऊंगा जहां पर कम से कम 12-13 की वराइटी है इसमें बत्तक हैं मुर्गें हैं बकरियां हैं गाय हैं मचलियां है साथ में साने फूर्ट भी लगाए हुए तो सरसे बाते करेंगे जाने किस तरह से इनका मॉडल काम करता है क्या हैं इंको इस सर एक परीचे दीजे सर अपना छोटा सा मैं नाम का सिराम है गाओ बालियर कुद तैसील जिला रिवारी जी और एजुकेशन डिपार्टमेंट में हाइड मास्टर के पद पर कारियर रत हूं जी सर आप टीचर टीचिंग लाइन में आप जॉब करते हैं तो सर यह जो शान आपको स्टार्ट करने वाले हो तो सरी विचार आपको कैसे आया यह मेरा सोक था घरों घर में में पेड़ पोदे लगाता था और यह पक्सी वगरा पालता था जी तो मैंने सोचा क्यों ना इसको कि एजुकेशन डिपार्टमेंट में से आमको थोड़ा समय भी मिल जाता है कियो ना इसको लास केल हे जाये इसलिए मैंने इसको सोखिया तो पर लास केल पी किया है बूसरा गाय आजकल बढ़िया दूद नहीं मिलता ह Works Heights यहां पर मैंने देशी गाये रखी हुई है, तो यहां बच्छों को दूद मिल जाता है, है सबगा हुई हुई है बिना खात की सबझियां मल जाती है परिवार के लिए और हर तरह के मैंने फ्रूट लगा हुए है तो सर जैसे आपने स्टार्टिंग आपकी कव भी थी है ये करीब मैंने धाई साल पहले सुरू किया तो आपको कैसे यह मॉडल का आपको नॉलिज कैसे होई सर नहीं ये मैंने खुद ही अपने नेट पे सर्च किया और दूसरा किस-किस तरहें के पेड यहां लग सकते हैं इस स्वाइल में पानी में हमारे में मिट्टी और पानी टैस्ट कराया था उसके बाद मैंने शुरू किया और ख़र्चा निकालने के लिए क्योंकि फार्म पे लेबर रहती है खर्चा निकालना है तो यह जैसे बकरियां है हमारे बुज़ूरु कहते थे बखरी और लकडी में करी थी तो आपको कोई समस्या भी आई थी सप्लाई कहां करें कहां से लें थोड़ा वो एक तजरूरुबा सा तबड़ा शेयर करिया सर नोनवेज का चलन क्योंकि बढ़ रहा है आज कल इसलिए मुझे क्योंकि यह सारा नोनवेज से सम्मंदित काम हैं बकरियां हैं कड़कना हैं देशी मुर्गे हैं बतक हैं इनके अंडे बिखते हैं तो मुझे इसमें कोई दिक्कत नहीं आई इनकी सेलिंग पॉइंट के लिए तो सर जैसे आपने का कि आप सेल भी गरते हैं तो क्या कि आप सेल करते हैं किस किस रेट पर सेल करते हैं बकरियां मेल और यह बकरियां तो सारा आपके फार्म से उड़ जाता है यही के यही से चला जाता है तो शर आगे बी प्लान क्या है अपका का मैं जिसे देख रहा हूं अने क्या आइन जाए लाइफे ड़क अ लेक वाइन लकी अक्मे पे पर न है क्या है जे लगा Тक ये लग वग में लेक कि आठिन एक यह को जो को कि प्रसर पानी जादा है और इस तंक के अधर के दब के रब दा के बार चोटा लिया तो क्यों कि वह बर्प्रेसर जादात कि बांट 13 मैं इसमें ये इसके द्वारा एर दे दी जिससे ये पानी उठके और वापी सिसी में चला गया और ये 24 गंटे आपने आप पानी रोटेट होता रहता है जिससे कि इसके अंदर जो गैसे बनती है उन निकल जाती है ये बेल्जियम सैफ़ड है हां सर थोड़ा बताएं इसके बार सोजाता हूं कोई चिंत इन में कोई chemical या खात इस्तेमाल नहीं करता हूं यह अफरीकन है तो सर इसका विचार आपको डिजाइन जो आपने बनाया है कैसे विचार सर इसका है यह मैं फरे में रिसर्च सेंटर है गोट रिसर्च सेंटर है फरे में मतरा से 25 किलोमेटर आगे मैं वहां गया था एक डॉक मेल है यह क्या रेट की पड़ती है यह एक्चुली ना मैंने करनाटक से 55-55 आजार के दो बच्चे मंगाए यह पहली बार ब्याइत इसने एक बच्चा दिया है वो पर ले जो है तो सरी डिजाइन में देख रहा हूं इसका क्या फायता है जो डिजाइन इससे जो बेस्ट ह बच्चे निकल जाता है यह सुका रहता है और बकरियों में ज्यादा तर बिमारी गिल्लेपन के कारण आती है तो इसलिए कभी भी बकरिया मुझे बिमारी की दिक्कत नहीं आई तो क्या एरिया है कितना खर्चा सर इस पर आया शिए यह 20-80 का है इसके मैंने चार पार्ट क बॉंट हमकर रखें परली तरफ है और इसमें लग बनां घुरा के करीव करतां आप कमी है अब यह सारी भाइंगी तुर फिर बढ़ जाए अपने घुए आप पीछे उसका बढ़िया खाथ बन जाता है यह पिग जाता है यह चार रुपे के लो बिगता है लेकिन मैं तो अपने खेटों मेरे बादों में जाधा इस्तेमाल करता आज पर देखर नीचे इसमें बत्थ भी यह जो छोटी बत्थ है यह ब्त दे देती हैं इनका जो गए हम वो मुर पारम से बिख जाता है और बल्कि अंडों के तो पूर्ती भी नहीं हो पाती है मैंने एक मसीन बनाई हुई है बच्चे निकालने की उसके कोस्टिंग सरफ अजार उपे याती है और अजार उपे में हैच्री बनाई हुई है अही सर देखने चाहेंगे है मैं उसको दिखाऊंगा आप लोगों को अजार इसमें बलफ लगा हुआ है और हुमिडिटी के लिए नीचे एक लोटा पानी का भरके रखा हुआ है एक आटो कट है टेंपरेचर का टेंपरेचर जितना हम सेट करते हैं उतना जाने पर बंद हो जाता है बलफ और कम ओने पर जल जाता है पर इसमें अटेर के अठारा दिन बाद निकल जाते हैं और मुर्गी के एक इस दिन बाद अपने आप निकल जाता है इस पर सिरफ हजार उपय का खर्चा अगर कोई भाई आप से बनवाना मैंने बहुत लोगों की बना के दे रहा हुँ मैं यह और यह उसमें अपना बला एव minha a deputy यह पांसी नगाई होalies कि आपा क्वा अच्राद कर यह दो साल के पेड हें तो शाल के पेड़ Frank जैंक 그 मैं रिख रहिए हम और से थाफल neले एं और 6 6 अगर तो इनमें फाल ले रहे हैं a कि अनार के पूपbed तियार किये गए है और इसका नार का गुपट ऑर क्या इसर आपके पास पर्फटे हैं पूरी पूरा है गाव ए पकते हैं आडू है आम है सब fisher चैमिकटों के पेड़ु है जो टॉडा आता है जिसमें से और्गनिक लग़े बाए यह दो साल का अनार का पेड है इसमें काफी मात्रा में अनार लगे हुए है और इनका बीज बहुत सौफ्ट है बहुत बढ़ी है यह अलू-बुखारे का है अडू का है यह मैंने तु सोलर पैनल अपने लगा है में के क्या में इस्तिमाल है यह सरकार की तरफ से अबसीडी मे तो इसी से टूबेल चलता है पानी के लिए एक तरह से बिजली पानी से फ्री है फ्री है धन्यवास सर दन्यवास तरह